हलो फिरेंड्स मेरे चैनल पापका हर्दिक सागात है यह वला एस्टेंड मैंने बनाया था आप लोग बहुत पसंद किये हैं इस एस्टेंड को जो फिरी कहीं एस्टेंड बनाई पौट रखने के लिए ठीक उसी तरह एक और एस्टेंड मैं बनाने वाले हूं इस साइड में खुलर के साइड में इस्टेंड बन गए हैं मेरे जेट पलांट सब सेव है और इधर भी खाली एस्पेस है इधर मैं बनाने वाले हूं वीडियो पूरा जरूर देखिएगा मैं कैसे बनाने वाले हूं फिरी कोस्ट से पहले जारू लगा लेती हूं और यहां जो इस्टें मैं जेट पलांट को सारे इस साइड में सेव करना चाहती हूं देखिए जारू लग गया है और उसके बाद बनाना शुरू करती हूं इसमें भी मैंने इट कहीं इस्तेमाल करूंगी और इसमार मैं पत्थर का टाइल का इस्तेमाल नहीं करूंगी इस्तेमाल मैं लक्री का इ कुछ कि इतो निजितने तॉर चुप जाएगा नियुक्त है पौई बजला यृट जितने इधा शक्ते अंचा दिया। पढू आप जतने इतना चाहेंगे दो ती उतना बना सकते हैं आपके अगुथ-इधार ज 네 to सब्सक्राइब शर्ण हों ईसे हाइट ज्यादा करना होगा चहरे साथ एब कर सकते हैं कम करना हो तो चार-पाँच तरह एष्टे बना शकते हैं अब बिना कलर क्यों भी इत और सकते हैं अशा नहीं से इत पर करना जरूरी है मैंने इसी तरह करदिया सफ चाहित नहीं इस तरह कि अब लक्री कभी इस्तमाल कर सकते हैं पत्थर नहीं होंगे तो इस तरह कि मेरे पतले पतले फठे बच्चे हुए थे देखें अब इच में भी मैं इट लगा दे रहे हूं ताकि हे भी हो जाएगा पॉट रखने के बाद तो नीचे गिरेंगे नहीं इस तरह मैं द लगा रहे हैं इसको मैंने कलर कर दिया है 2 सब्स प्रीक देख रहे होंगे कलर कर दिये हैं 2 दिन पहले त get बेच ताकि शुख ब design से इसके नीचे बनाओंगे देखें इस तरह आप लोग भी लकरी हो कोई बचे हुए चोटा भी बरा भी जिस तरह बनाना चाहेंगे इस पेस के साफस तरह से बन जाएगा और नीचे में चार लगा रहे हुए उपर पांस लग रहा है नीचे तीन लगाऊंगे चार नहीं ताकि थोड़ा हाइट नीचे रखोंगे और दोनों स्टेन में बरावर ही बना रहे हुए कोई इधर कोई उधर नहीं ताकि अच्छा भी लगेगा देखने में मैं तीन ही लगाऊंगी इसके साइड में उधर भी मैंने इसी तरह लगाया था आप लोग बहुत पसंद किये हैं उमीद है इस वीडियो को भी पसंद क बने रहे हुए पतला पतला मेरे पास बचा हुआ था उसको कलर करके रख दे रहे हैं दो इस पर मैं आप पोड रखोंगे उसके बार में थीरी इस बनाओंगे ये देखें दोनों पटे जो बच्चे हुए थे उस पर कलर कर दिया देखें जेट पलांट का मैंने छोटा मैंने किनारा में रख दिया है दो किनारा में अच्छा लग रहा है देखें और पॉट्स पर मैंने बहुत पहले ही एलो कलर कर दी हूं देखें बीच में टो प्यारी बनाई थी आप लोग एसा सेर भी किया था वो टो प्यारी बीच में रख दे रहे हूं देखें अच्छे पानी बहुत कम दीजिए तो प्यारी को मैंने उठा के साइड में छाय वाला जगा पर रख दिया था ताकि पानी नहीं परे देखे इसमें विजेट पलांट है तो प्यारी बनाने के लिए मैं इसको भी त्यारी कर रही हूं और इसमें छोटा सा बीच में मैंने लगाई हूं इसमें भी मैंने टो प्यारी बनाया था जो आप लोगके साथ शेयर भी किया था देखे दो अश्टे बन गए दोनम पर मैंने रख दिया और देखे बोटल्स है इसमें ओल करकेões पने पहले ही डराइँ किया था दिखे ऑजेट पलांट लगाई हों बस जेट पलांट को पानी का ध्यान रखना है जो भी पोट में लगाए बेल डरीन मिटी लगाए होल बनाए जरूर देखिए इसमें मिकीमस बने हुगे हैं और उसमें भी तीनों में बनाकर मैंने जेट पलांट लगा दिया है बहुत अच्छे से चल रहा है देखिए इधर यह चल रहे हैं और इधर भी पलांट अब मेरा सारे अच्छा से चलेगा क्योंकि इधर ज़ड़ा पानी नहीं परेगा चलिए तीसरा इस्टेप बनाती हूं नीचे के लिए मैं एक एक इट ही लगाऊंगी पहले भी मैं एक इट लगाई थी तीसरा इस्टेप के लिए इस त इसको में रख देती हूं इसको तो कलर करने के जरूत नहीं है देखे इस पर एक बुद्धा जी है यह बहुत पहले मैं नर्शारी से लाया था यह मिठी के बना हुए 50 रुपय में लाई थी इसको यहां बठा देती हूं छोटे-चोटे बुद्धा जी इधर बठा देती ह सुंदर लगे देखें कितना खुसुरत लगने लगा देखें आप इस टेन बनाए उस पर पॉठी नहीं जरूरी रखना कोई भी चीज रख सकते हैं यह देखें मैंने गुलाब को फोल भी इस पर डाल देती हूं बुद्धा जी के लिए यह देखें कितना खुसुरत लग रहा है बनने के बाद और यह मस्रूम सब बनाई थी और देखिए कुलहर में जैने चाय के छोटे-छोटे कुलहर में भी मैंने कलर करके जेट पलांट लगाई थी उस सब इधर रख देती हूं यह आप लोग इसा सेयर भी किया हुआ है जब वीडियो बनाई थी इस सब छो मेरे अचा लगता है कि हरचीज में मैं जेट भी पलांट लगा देती हूं जब ही कप हो मग हो तूल जाते है किडियों में इसको होल बनाकर मैं जैट पलांट लगा देती महित्र तुटक भी में होल और देखिए यह ने में गंभात करके नहीं है कितना अच्छा लगने लगा देखिए थोरे खाली लग रहा है इत दिख रहा है तो इधर भी मैं पलांट रखोंगी देखें इस साइड में भी जेट पलांट के इस्टेन बन गया फिरी का और इधर भी कितना खुश्वरत लग रहा है और सारे जेट पलांट में देखिए इस तरह का दो इस्टेन मेरे फिरी के बन गया चलिए इधर थोरे इंट दिख रहा है यहां भी दो पॉट और है उसको भी रख देती हूं जेट पलांट के जेट पलांट के कटिंग में हम इसा लगाती रहती हूं जभी निकलते रहता है कटिंग पुर्णिंग कर करेंगे वीडियो पसंद हो तो जरूर लाइक करिए सब्क्राइब करिए साथ के साथ सेर भी किजिए देखिए इस नरसरी वाले पॉट था इसमें भी मैंने कटिंग बहुत सारे लगा दे सारे गुरो हो गया है अब इधर दोनों तरप पॉट रख देने से हीट नहीं जरूर लाइक करिएगा फिरेंट्स देखिए इस तरह मेरे दो इस्टेन फिरी का बन गया है आप लोग भी इस तरह का इस्टेन बनाएए कुछ भी घर में बचे हो सब से इस्टेन बन जाता है लकरी हो पत्थल हो टाइल जो इट हो उससे इस तरह का बजार से लाने के लगे लाइक करिए थैंक्यू फिरेंट्स